नमोस्तु महाराज जी, मुनिश्री प्रमान सागर जी महाराज के आशिरवात से आज हमारे इस 11 साल के शोधन कारे को आवाज मिली है और नियू यॉर्क में रहकर के शमा सागर जी महाराज की पेड़ना से धर्म प्रभावना मैंने निरंतर करी, किताबें लिखी, जैन धर्म की, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा कदम, कुछ बोर्ड गेम्स बनाए और तीर्थंकर महावीर जैसी फिल्म का सह निर्देशन किया, अपनी जीवन को हमेशा जैन पध्धती, जैन मूल्यों पर ही जिया, लेकिन फिर भी मैंने देखा, कि कहीं न कहीं से कोई न कोई रूप से बिमारियां शरीर में आ रही थी, मैं रातरी भोजन नहीं ले ली, ना मैंने कभी आलू प्याज जल, मूल कंद कभी खाया, तो समझ नहीं आया कि क्यों ये बिमारियां मुझे आज घेरी हुई हैं, ग्यारा वर्ष के सदत प्रयास से, और ज स्वास्त के बेसिस पर लिखा गया है, कैसे मैं समझ सकू और बहतर रूप से, और इनको समझ करके, मैंने केवल तीन महीने के अंदर अपनी सारी बिमारियों को रिवर्स कर दिया, उसके बाद एक प्रोग्राम चालू करा, लाइफस्टाइल इंटेलिजेंस करके, न्यु य शिफाली जी अजमेरा ने इस प्रोग्राम को किया, स्वासलाब लिया, और उन्होंने आगे बढ़कर मुनिश्री प्रमान सागर जी महराज से आशिरवात दिलाया, महराज जी ने इस चैलेंज को ग्रहन किया, और अपनी एनरजी लेवल्स, अपनी शक्ती को चार से दस ग परने की इच्छा होती है, या कई लोग यही भी खहते हैं, कि आज आराम करने का समय ही ना मिला, होता है ऐसा, क्या आप लोग आज इत्ती शक्ती रखते हैं, कि अपने बच्चों के साथ में दौड़ भाग कर सकें, उनके साथ सौकर खेल सकें, या बाड्मिंटन खेल सकें इत्ती एनरजी है आपके पास, जब कोई हमारी लाइफ के अंदर स्ट्रॉगल्स आते हैं, परस्थितियों में उपर नीशे उहापो होती है, उस समय क्या हम बिलकुल निर्विकल्प होकर अपने जीवन को जी पाते हैं, कि बहुत नेगेटिव थौट से हम घिर जाते हैं, टॉलरेंस नहीं होता, चिला चोट मचाते हैं और घबराते भी हैं, होता है यह सब हमारे साथ, राइट? तो आप समझिये कि प्राकृतिक रूप से यह सब हमारे साथ नहीं होना चाहिए, हमारे पास में कुछ ऐसी शक्तियां हैं, रहस्यमय शक्तियां हमारे खुद के शरी जिसे हम बोलते हैं आज हमारा human birth है ये, इस default setting में ये हमारे साथ में आई हुई है, इस शक्ती को बढ़ाया जा सकता है, समझा जा सकता है, उसका उद्घाटन किया जा सकता है, लेकिन हम अगर उसे एक chance दें तो, हम लोग जो खाद्य पदार्थ के माध्यम से कार्भो हाइडरेट्स लेते हैं, उनका जो end product होता है, वो शुगर होता है, कार्भो हाइडरेट मतलब क्या? ब्रेड खाई, रोटी खाई, अनाज खाया, इन सबका end product, rice, चावल लिए, इन सबका end product, by product, sugar होता है, हम रोज रोज इन कार्ब्स को लेते हैं, शुगर हमारे ब्लड में जाता है, और फिर हमको energy मिलती है, कि हम सुभर शाम के कार्यों को अच्छी तरह से कर सकें, होता है ना सबके साथ ऐसा, जिस दिन नहीं खाओ, उस दिन बैठे रह जाते हैं, तो इस तरह से हम समझते हैं, कि हमारे रोज के खाने से हमें energy मिलती है, लेकिन हमारे शरीर के अंदर एक रहस्यमई शक्ती है, जो रोज-रोज के खाने पर dependent नहीं है, और वो रहस्यमई शक्ती अगर उजागर हो जाती है, तो बिना किसी dependency के हमारे energy levels maintain हो सकते हैं, और सिर्फ simple रूप में maintain नहीं हो सकते, ये कई गुना ज़्यादा रूप से maintain हो सकते हैं, एक ग्राम carbohydrate के molecule में 4 kilocalories energy होती है, जो हमें मिलती है, लेकिन जब हमारी body के अंदर हमारे ही molecules, जिनका नाम है fats, आप सब जानते होंगे वसा, ये fat molecules जब burn होते हैं, तो एक ग्राम fat molecule के burn होने से, आपके शरीर के अंदर 9 kilocalories की energy सोभाविक रूप से आपको प्रदान करता है आपका ये शरीर, लेकिन हमने कभी उसको उद्घाटन किया ही नहीं, क्योंकि हम rolls rolls carbs खाते हैं, तो एक बार जरूर हमें अपनी शक्ती का उद्घाटन करना चाहिए, हम सब जैन हैं, प्रकृती से जुड़ते हैं, शाय जैन शब्द बना भी प्रकृती से ही है, अगर हम प्रकृती के माध्यम से अपने खुद के होने का उद्घाटन सही माइने में नहीं करते, तो फिर हमारे पास में तब की, त्याग की उर्जा कहां से आएगी, अभी तो हमें गुसा आता है, अभी तो हमें चीजों से जूजना पड़ता है, यह हमारे लिए नहीं है ऐसा, अगर हमने हमारी उर्जा का लेवल बढ़ाया, हमारे दिन में आराम करने की आदतें खतम हो जाएंगी, चिर्चिरापन खतम हो जाएगा, एनरजी का स्तोत्र बढ़ेगा, हमारी सारी बिमारियां रिवर्स होंगी, आज कल की जितनी भी लाइफस्टाइल डिजीज हैं, लोग आकर मुझसे पूछते हैं, यह तो मेरे करम से है, तुम क्या कर लोगे, तब उनको मुझे बताना पड़ता है, कि यह आपने इन्वाइट करिएं बिमारियां अपने शरीर में, इन्हें कहते हैं लाइफस्टाइल डिजीज जैसे महारत जी ने अभी हाल बताया हमें, हार्ट प्रॉब्लिम हुई, डाइबिटीज हुई, आर्थ्राइटिस हुआ, और्टो इम्यून डिसॉर्डर्स हुए, बहुत सारी ब्लड प्रेशिर हुआ, इन्फ्लमेशन हैं बॉडी में, ये सारी डिजीज आज लाइफस्टाइल से हमारे आएं, हमने खुदने इन्वाइट कर रखी हैं, हम क्यों बैठ कर यहां कर्मों को दोश दे रहे हैं, हमें तो पुरुशार्थ करना चाहिए, कि अपने भीतर की छुपी रहस्य में शक्ति को हम उजागर करें, और फिर चल करके, हम अपने अंदर की उर्जा इतनी बढ़ाएं, कि जिसमें हम विश्वास रखते हैं, हमारे प्रशस्त मार्ग में, जो कि मोक्ष मार्ग है, अपनी सारी बिमारियों को खत्म करें आप लोग, और मन लगा करके मोक्ष मार्ग की तरफ अपने पैरों को आगे बढ़ाएं, जैजनेंद्र,